ओम नमः शिवाय। दोस्तों, ये प्रकृति जो है एक कोड से, एक गोल्डन रेशो से चलती है। इसकी चर्चा हम अनेकों वीडियोस में कर चुके हैं। Energy, fractals, waves, you know there is a code to run everything in this nature. Okay, आज हम बात करने जा रहे हैं एक बेहद गूढ़ और बेहद कारगर तंत्र एवं मंत्र शास्त्र, शाबर तंत्र और शाबर मंत्रों की। दोस्तों, रामायण में एक प्रसंग आता है जहां श्री राम, प्रभु श्री राम वन में वितरण कर रहे हैं और उनकी जो एक भक्त हैं, अनन्य भक्त हैं, शबरी, एक वृद्ध आदिवासी महिला हैं शबरी, और उनके कुटिया में, उनके घर में जो है श्री राम आगमन करते हैं। अब इन भगवान राम की खातिर दारी करने के लिए जो है उनके पास कोई आ, सुंदर भोजन पकवान आदि नहीं होते, इसलिए कुछ बेर बेर फल जो है उनके पास पड़े रहते हैं और वही जो है भगवान राम को समर्पित करती हैं शबरी माता। और ऐसा कथन, ऐसा कथन है, ऐसा प्रसंग है, हर बेर जो है वो अपने मुख से चख कर देखती है। हर बेर का दाना जो है वो अपने अपने मुख से जो है चख कर दे, देखती है और जो बेर मीठा होता है वह बेर भगवान राम को खाने के लिए देती है। ये देखकर जो लक्ष्मण हैं वे बड़ा ही आक्रोश में आ जाते हैं कि जूठे बेर आप कैसे खिला सकती हैं भगवान राम को। परंतु भगवान राम उन्हें रोकते हैं कि ये उसका भाव है, ये उसका प्रेम है राम के प्रति, जो उससे मीठे बेर चुनकर वो दे रही है। और कथा इस प्रकार है कि ये जो बेर हैं, ये बेर फल, इसके माध्यम से कुछ गूढ़ विद्या, कुछ गूढ़ रहस्य शबरी ने राम को दिए, ताकि वे आगे चल के जो है रावण को परास्त कर सके, माता सीता को वापस जो है ला सके। और यहीं से निर्माण होता है शाबर तंत्र या शाबर मंत्रों की जो उत्पत्ति है वह यही प्रसंग शबरी और शाबर ये शब्द जो है जुड़ा हुआ है। यहीं से जो है शाबर तंत्र का निर्माण हुआ। शाबर तंत्र में एक दूसरे को देवी और देवताओं को, एक देवी देवता को दूसरे देवी देवता की दुहाई दी गई है। हम नॉर्मल लाइफ में भी देखते हैं, यदि कोई हमारी कोई बात नहीं सुन रहा हो, हम उसे भाव, देखिए दोस्तों, भाव शक्ति जो है बड़ी प्रबल है इस ब्रह्मांड में। नॉर्मल जीवन में हम कोई कोई हमारी बात नहीं सुन रहा हो तो हम उसे कह देते हैं कि तुम अपने पिता की बात नहीं मानोगे, तुम अपनी माता की बात नहीं मानोगे, तुम अपने भाई की बात मानने से इनकार करोगे। कुछ इसी तरह का लॉजिक जो है शाबर मंत्रों में अप्लाई होता है। एक देवी देवता को दूसरे देवी देवता की दुहाई दी गई है कि इसके दुहाई के जरिए, जैसे हनुमान जी को राम की दुहाई दी गई है, हनुमान जी जो है राम के अनन्य सेवक हैं, है ना, तो हनुमान जी को राम की दुहाई, गणेश को पार्वती की दुहाई, शिव को पार्वती की दुहाई, माता को शिव की दुहाई, इस तरह एक देवी देवता को दूसरे देवी देवता की दुहाई दी गई है। और ये मंत्र जो है अद्भुत खजाना है, आप इससे जीवन में कुछ भी प्राप्त कर सकते हैं, हासिल कर सकते हैं। आज हम बात करेंगे हनुमान जी के शाबर मंत्र की, जो आपको हर तरह की प्रोटेक्शन, हर तरह का you know protection, बुरी शक्तियों से प्रोटेक्शन, नजर दोष, है ना, आ, किसी भी तरह का नजर दोष हो, दृष्टि दोष हो, किसी का तंत्र मंत्र टोना टोटका आपके ऊपर किया हो, उसमें आपको सहायता कर सकता है, आपकी रक्षा सुरक्षा कर सकता है, हर कार्य में आपको विजयी दे सकता है, मुकदमे, कोर्ट केस आदि जो भी समस्या आपके जीवन में आपको परेशान कर रही है, उसमें ये मंत्र बड़ा ही एक रामबाण सिद्ध हो सकता है। करना ये है आपको एक जैसे ये ले लें, लाल आसन पर हनुमान जी की मूर्ति को विराजित कर लें, है ना, और कुछ मीठा भोग, दो लड्डू आदि हनुमान जी को प्रसाद स्वरूप चढ़ाएं, और जो है एक लाल लंगोट आपको बाजार में मिल जाएगी, लाल लंगोट हनुमान जी को चढ़ानी है, वह भी नहीं मिलता, एक लाल वस्त्र आप हनुमान जी को समर्पित करें और इस मंत्र का 108 बार आवर्तन करें, चैंटिंग करें। ओम नमः वज्र का कोटा जिसमें पिंड हमारा बैठा, ईश्वर कुंजी ब्रह्म का ताला, मेरे आठों धाम का यति हनुमंत रखवाला। मंत्र को मैं फिर से दोहराता हूं। ओम नमः वज्र का कोठा, जिसमें पिंड हमारा बैठा, ईश्वर कुंजी ब्रह्म का ताला, मेरे आठों धाम का यति हनुमंत रखवाला। 108 बार इस मंत्र का जाप करें। हनुमान जी को लड्डू, लाल वस्त्र, लंगोट आदि का आदि समर्पित करें। उनके समक्ष एक दीपक जलाएं, है ना। खुद स्वयं आसन पर विराजित हो, हनुमान जी को लाल आसन पर विराजित करें। 108 बार इस मंत्र का उच्चारण करें। उसके पश्चात 108 बार जय श्री राम का आवर्तन करें, रिपीटेशन करें, माला पर उसे चैंट करें। आप देखेंगे कोई भी इस तरह की तंत्र बाधा है ना, कोई टोने टोटके का, कोई नजर दृष्टि का आपके ऊपर असर हो, कोई कोर्ट कचहरी का मुकदमा आपके ऊपर चल रहा हो, लंबे समय से कोई रोग हो, कोई लोगों में लोगों में आपके प्रति कोई ईर्ष्या है ना, द्वेष की भावना हो, हर तरह के समस्या जो है उसमें आपको इस मंत्र से लाभ मिलेगा, मुक्ति मिलेगी, है ना। हनुमान जी आपकी रक्षा के लिए, है ना, तत्पर रहेंगे, है ना। और आपने राम जी का भी नाम ले लिया तो हनुमान जी आपकी सहायता के लिए हमेशा उपस्थित रहेंगे। ये इस मंत्र को करें, एवरी ट्यूसडे करें तो बहुत, हर रोज करें तो बहुत अच्छा, नहीं तो एवरी ट्यूसडे करें तो बेहद आपको लाभ मिल सकता है। तो ये था हनुमान जी का शाबर मंत्र। यदि आप अपनी जन्म पत्रिका दिखाना चाहते हैं, अच्छे क्वालिटी के जेम स्टोन्स चाहते हैं या पूजा पाठ आदि कोई शुभ मांगलिक कार्य करवाना चाहते हैं तो संपर्क जरूर करें हमारे Maharishii Astrological Centre में। मेरा नंबर है nine five zero three five nine six seven six one. देखते रहिए मेरे वीडियोस Maharishii Astrological Centre पे। Thanks a lot.